आप देख रहे हैं वेत अंसार दोस्तो आज हम अपने इस वीडियो में आपको बताएंगे कि सपने में लड़ाई करने का क्या मतलब होता है लेकिन दोस्तो उससे पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे जल्दी से सब्सक्राइब कर लिजे ताकि आप हमारा अगला आने वाला वीडियो सबसे पहले देख सके दोस्तो यह बात तो हम सभी जानते हैं कि दुनिया में सपना हर इंसान जरूर से देखता है बता दे कि सपना सिर्फ उन लोगों को ही नहीं आता जो जनमजात से अंदे होते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि हमें जो भी सपने आते हैं वे हमारे जीवन से ही संबंदित होते हैं जान लेकि हर प्रकार के सपने का अपना अलग ही महत्व होता है कहते हैं सपने पर किसका वशर कुछ लोग तो सपने में युद्ध या फिर खुद को किसी के साथ लड़ते हुए देखते हैं देखा जाए तो दुश्मन सभी के होते हैं और वह अपने दुश्मनों से अगर सामने से उनसे लड़ नहीं पाते तो वह अपने सपनों में ही अपनी इच्छाओं को पूरी कर लेते हैं दोस्तों ही जानते हैं कि स्युद्ध या लड़ाई जगड़े सपने में देखना शुभ होता है या फिर अशुभ इसके बारे में हम विज्दार से बात करेंगे दोस्तों इस जानकारी के लिए आप इस वीडियो को एंट तक जरूर देखिएगा दोस्तों सपने में लड़ाई जगड़ा देखने का अर्थ अगर आप जानना चाते हैं तो इस विशे में स्वपन शास्त्र और मनोविज्ञानिक दोनों की राए अलग-अलग है जहां मनोविज्ञानिक रूप से लड़ाई जगड़े का द्रिश्य देखने के वारे में यह कहता है कि ऐसे सपने व्यक्ति के वर्तमान में परेशानियों से घिरि होने के वारे में बताता है यही नहीं ऐसे सपने के अनुसार व्यक्ति को थोड़ा आराम करने की भी ज़रूरत है वही हमारे सपन शास्तर के अनुसार अगर आप सपने में युद्ध या लड़ाई जगडे का दरिश्य देखते हैं तो इसका मतलब है कि आप अपने आने वाले समय में सफलता प्रप्त कर सकते हैं यह सफलता की निशानी मानी जाती है ध्यान रहे कि अगर आप उस व्यूद्य लड़ाई जगडे में खुद को गायल होता हुआ देख रहे हैं तो यह और भी अच्छा होता है क्योंकि ऐसा देखना यह संके देता है कि भविष्य में आपके मान सम्मान में विर्दी हो सकती है और साथ ही अगर आप लड़ाई में किसी को हरा रहे हैं तो यह आपके जीवन में परशानियों के अंत का सूचक होता है दोस्तो आप कभी भी अगर आपको लड़ाई जगड़े के सपने आएं तो गबराई यह नहीं बलखी डट कर सामना करें और उसके लिए पहले से तैयार हो जाएं दोस्तो उमीद करते हैं अगर आगे भी आप कभी ऐसा सबना देखेंगे तो आप समझ जाएंगे उसका क्यार और दोस्तो आपको अगर हमारा यह वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइप और कमेंट जरूर कीजेगा पर अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद नहीं आया तो क्रिपया हमें हमारी गलतियां जरूर बताईएगा हम जल्दी लोटेंगे एक नए और रोमांचक वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद